फ्रेंड्स, स्वागत आपका JCB COMPUTER में। मैं आपका दोस्त भारत भूषण आज आपके लिए एक और नई वीडियो लेके आया हूँ। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम सीखेंगे Epson printer के लॉजिक बोर्ड के बारे में कुछ बेसिक बातें। फ्रेंड्स, मैंने आपको काफ़ी वीडियो में पहले भी बताया हुआ, ये होती है पावर आईसी जो हेड को पावर देती है। दोस्तों, अगर ये ख़राब हो जाएगी तो हमारा जो हेड है प्रिंट देना बंद कर देगा। अगर ये शॉर्ट हो जाएगी तो हमारा बोर्ड है ऑन नहीं होगा या हमारा F1 ख़राब हो जाएगा। F1 का काम यही होता है हमारे इसको सप्लाई देना और हेड को सप्लाई देना। F1 का काम यही होता है, जो ये F1 होता है फ्यूज़ होता है यहाँ पर। फ्रेंड, अगर हमारा आउटपुट शॉर्ट हो जाएगा तो हमारे जो Transistor होते हैं वो जैसे ही हम नए डालेंगे ये शॉर्ट या ख़राब हो जाएंगे। अगर इसका आउटपुट शॉर्ट हो जाएगा तब हम इस Transistor को चेंज करते हैं। तो सबसे पहले हमने इस आईसी को भी चेक कर लेना है। इस आईसी को आप Transistor डालने से पहले इस तरह से चेक कर सकते हो। Transistor आपने निकालने हैं और आपने एक पिन यहाँ पर रखनी है मल्टीमीटर की और एक पिन आपने यहाँ पर रखनी है। अगर आपको इन दोनों पे वीफ नज़र आ रही है तो आपकी आईसी शॉर्ट है, आपके Transistor हैं डालते ही शॉर्ट हो जाएंगे। इसी तरह आपने यहाँ पर चेक करना है, जैसे कि मैं अभी आपको चेक करके दिखा देता हूँ। इस तरह से आपने चेक करने हैं। जैसे कि आईसी मेरी शॉर्ट है तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये अगर आपकी आईसी शॉर्ट है तो इस तरह से आपको बीफ आएगी, तो उस टाइम आपने Transistor नहीं डालने हैं। कभी-कभी आप देखते हो फ्रेंड, आप अपने हेड को क्लीन करते हो, आपने अपने हेड को पानी के साथ क्लीन किया है, हेड को सुखा भी लेते हो और उसके बाद आप अपने हेड को फिट कर देते हो और प्रिंटर को ऑन करते हो। प्रिंटर चलता भी है, कुछ प्रिंट भी निकाल लेते हो आप, और उसके थोड़ी देर बाद आपका प्रिंटर बंद हो जाता है, ऑन होना बंद हो जाता है। उस कंडीशन में क्या होता है, जो आपका हेड होता है यहाँ पर पानी लगा रह जाता है, या यहाँ नहीं तो इसके अंदर लगा रहता है, क्योंकि फ्रेंड जो इसकी पहले वाली लेग है वो Transistor से आती है, दूसरे वाली पॉजिटिव होती है और तीसरे वाली ग्राउंड होती है। अगर ये Transistor वाली और पॉजिटिव आपस में मिल जाएंगी या अगर थोड़ा सा पानी भी लगा रह सकता है, उस टाइम इसमें रेजिस्टेंस बनेगा और आपके जो Transistor हैं वो खराब हो जाएंगे थोड़ी देर के बाद। अगर पॉजिटिव है ग्राउंड के साथ रेजिस्टेंस बनता है तो उस कंडीशन में आपका F1 उठ जाता है। इसलिए आपने चेक कर लेना फ्रेंड, तब भी आप अपना हेड को क्लीन करते हो या हेड चेंज करते हो। ये केबल है, आपने यहाँ पर रेजिस्टेंस चेक कर लेना है पहली और दूसरी पे। अगर यहाँ पर थोड़ा सा भी रेजिस्टेंस मिल जाता है, थोड़ी सी भी कनेक्टिविटी मिल जाती है यहाँ पर, आपका हेड खराब हो सकता है, बोर्ड भी खराब हो सकता है। उस कंडीशन में आपने अपनी केबल को अच्छी तरह से चेक कर लेना है, हेड को भी अच्छी तरह से चेक कर लेना है। अगर वो आपको गीला दिखाई दे रहा है, हॉट गन के साथ आपने हेड को सुखा लेना है। फ्रेंड्स, उसके बाद हम बात करेंगे इस आईसी के बारे में। जो ये आईसी होती है, हेड वाली जो मोटर होती है इधर उधर घूमती है, उसके लिए होती है फ्रेंड ये। अगर ये खराब हो जाएगी आपका हेड मूवमेंट नहीं करेगा फ्रेंड। उसके बाद बात करेंगे इस आईसी के बारे में।
ये आईसी हमारी पेपर रोलर वाली जो मोटर होती है उसके लिए होती है। इन दोनों पे पावर यहाँ से आती है सीधी। इस आईसी का इसमें कोई भी चक्कर नहीं होता फ्रेंड। फ्रेंड्स ये होती है बायोज आईसी। फ्रेंड्स अब बात करेंगे इस आईसी के बारे में। इस आईसी के बारे में बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा। ये Scanner मेमोरी आईसी होती है फ्रेंड। अगर ये ख़राब हो जाएगी, आप जीरोक्स करोगे अपने प्रिंटर से, जीरोक्स नहीं हो पाएगा, क्योंकि तब हम स्कैन करते हैं तब जो इमेज बनती है वो इसी आईसी के अंदर सेव होती है। दोस्तों ये होती है मैन चिप या सीपीयू आईसी। अगर ये ख़राब हो जाएगी तो हमारा बोर्ड है कोई काम का नहीं रहता। Red light blinking करनी स्टार्ट हो जाती है। अगर ये शॉर्ट हो जाएगी तो हमारा बोर्ड है ऑन होना भी बंद हो जाता है। दोस्तों ये होता है हमारा F1, जिसको हम बोलते हैं फ्यूज, जो हमारे हेड को और हमारी आईसी को पावर देने के काम आता है। अगर ये कभी ख़राब हो जाए तो आपने इसको शॉर्ट नहीं करना है। अगर आपका जो ये ख़राब हो जाता है तो आपने कोई भी एक एम्पेयर का फ्यूज़ ले लेना है और उसको आपने इस जंपर की जगह पे लगा देना है। जो हमारे Transistor होते हैं उसकी एक बीच वाली लेग से उठा के और आपने यहाँ पर लगा देना है। जो ये आपको एक लाइन दिखाई दे रही है यहाँ पर, यहाँ से लगा देना है एक एम्पेयर का फ्यूज। फ्यूज लगाने का फ़ायदा ये होगा, अगर हमारी आईसी है शॉर्ट हो जाती है या हमारे Transistor शॉर्ट हो जाते हैं या हमारा हेड है शॉर्ट हो जाता है, तो उस कंडीशन में हमारा बोर्ड सेफ रहता है, आईसी भी ख़राब नहीं होगी। अगर Transistor ठीक है तो Transistor भी ख़राब नहीं होंगे। तो आपने याद रखना है F1 को कभी भी शॉर्ट नहीं करना है, इसकी जगह पे आपने फ्यूज़ लगा देना है। अगर आपके पास फ्यूज़ अवेलेबल नहीं है तो वन होम की आपने रेजिस्टेंस ले लेनी है क्वार्टर वाट की। तो क्वार्टर वाट की जो रेजिस्टेंस है आपने यहाँ से लेके और यहाँ लगा देनी है, वो फ्यूज़ का ही काम करेगी फ्रेंड। फ्रेंड्स ये होती है इंडक्टर कॉइल, ये वाली, ये वाली और एक ये वाली। ये अपनी जो मोटर होती है उनको कंट्रोल करती है, ये Scanner वाली मोटर को कंट्रोल करती है, ये पेपर वाली मोटर को, और ये जो हेड वाली मोटर है उसको कंट्रोल करती है। फ्रेंड्स ये कैपेसिटर हैं कुछ, जैसे कि ये कैपेसिटर है और एक ये कैपेसिटर है और एक इस आईसी पे कैपेसिटर लगा हुआ है और एक इस आईसी पे ये कैपेसिटर लगा हुआ है। कभी-कभी आप देखते हो ये कैपेसिटर लीकेज हो जाते हैं या ख़राब हो जाते हैं, तो आप इनकी जगह पे कौन सा कैपेसिटर लगा सकते हो। तो फ्रेंड मैं बताऊंगा, अगर एक कैपेसिटर ख़राब हो गया ये वाला, तो हमें एक कैपेसिटर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। बट हमारा ये भी कैपेसिटर ख़राब हो गया और ये भी ख़राब हो गया, आप उस कंडीशन में इस तरह का एक कैपेसिटर ले सकते हो। और जो इसकी वैल्यू होगी फ्रेंड 220 माइक्रोफेराइड, 50 से 60 वोल्ट तक आप कैपेसिटर यहाँ पर लगा सकते हो, क्योंकि इसमें 41 वोल्ट करंट आता है। 41 वोल्ट से ऊपर ऊपर का कैपेसिटर हमें यहाँ पर लगाना है। जो ये कैपेसिटर है और ये कैपेसिटर और फ्रेंड ये कैपेसिटर और एक ये कैपेसिटर है, ये चार कैपेसिटर ऐसे हैं जो एक ही लाइन पे लगे होते हैं। अगर ये आपके चारों कैपेसिटर ख़राब हो जाते हैं फ्रेंड, ये वाला भी कैपेसिटर ख़राब हो जाए, ये वाला भी और ये वाला भी, इन चारों को हटा के आप 220 माइक्रोफेराइड 50 वोल्ट का कैपेसिटर लगा सकते हो फ्रेंड, उससे भी आपका काम बन जाएगा। फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे अलविदा चाहूँगा। फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फ्रेंड। आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक्स।